Fourth question, factorise. Factorise इसको करना है हमको। First twelve x square minus seven x plus one. अगर जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हम लोग का रहता है उसको हम लोग बहुत से मेथड से उसको ये क्या बोलते हैं फैक्टराइज करते हैं, लेकिन मैं स्प्लिटिंग मेथड से सारा बता रहा हूँ। स्प्लिटिंग मेथड आसान रहता है। सबसे पहले देखिए, सबसे पहले जो कांस्टेंट टर्म रहता है वन, और ये ये वाला जो रहता है उस स्क्वायर वाला जो रहता है एक्स स्क्वायर का जो टर्म कोफिशिएंट रहता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग। तो टू ट्वेल्व इंटू वन करेंगे फर्स्ट स्टेप में, देखिए ट्वेल्व इंटू वन करेंगे तो ट्वेल्व आएगा। और सबसे पहले अब देखिए, अब हम लोग को इस तरह से ट्वेल्व को तोड़ना है तो कि इस प्लस उसके प्लस माइनस करने पे सेवन माइनस सेवन एक्स आ जाए और उस दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व आ जाए। तो सबसे पहले इसको करने के लिए एक आसान मेथड है कि ट्वेल्व का एलसीएम हम लोग निकालें, फैक्टराइज करेंगे तो two six two three three one. अब हम लोग इसको ऐसे नहीं, नहीं लिख सकते हैं, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू आर सिक्स, तो ये थ्री सिक्स ऐसे नहीं हो पाएगा। टू टू जा फोर, ये माइनस फोर और माइनस थ्री बच गया तो माइनस थ्री, तो फोर थ्री माइनस फोर और माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस ट्वेल्व आ जाएगा। और क्या बोलते हैं इसको प्लस करेंगे तो माइनस सेवन आ जाएगा, तो माइनस सेवन एक्स। इसको एक्स से भी आप कर समझ सकते हैं, जैसे देखिए ये इसको twelve twelve x square into one करेंगे तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, एक्स से मैं नहीं पहले बताया हूँ कि आप कंफ्यूज हो जाएंगे, तो twelve x square into one करेंगे तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आ जाएगा और माइनस, फिर उसके बाद इसको ट्वेल्व को फैक्टराइज करेंगे तो minus four x into minus three x करेंगे तो is equal to twelve x square हो जाएगा। तो एक्स एक्स पावर यहाँ पे टू हो गया तो फिर उसके ट्वेल्व एक्स स्क्वायर हो गया और minus four x minus three x को ऐसे करेंगे, minus four x minus three x को ऐसे प्लस माइनस इसको प्लस माइनस करेंगे तो यहाँ पे माइनस सेवन एक्स आ जाएगा, ये वाला वैल्यू। इसी तरह करना है हम लोग को, तो is equal to twelve x square minus four x minus three x. यहाँ पे हम लोगों ने मतलब ऐसा प्लस ऐसा हम लोग को ढूंढना है कि उसको प्लस माइनस करने पे ये आए, प्लस या माइनस करने पे ये आए और मल्टीप्लाई करने पे इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन आए, ठीक। तो minus three x plus one is equal to, अब इन दोनों में कॉमन हम लोग को फाइंड करना है, ये हो जाएगा क्या है तो थ्री फोर एक्स कॉमन हो जाएगा तो फोर एक्स तो फिर थ्री एक्स, देखिए फोर थ्री जा ट्वेल्व और एक्स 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 स्क्वायर तो twelve x square, four x फिर minus one, four x one या फोर एक्स तो फोर एक्स हो जाएगा। अब इन दोनों में कॉमन कुछ नहीं है तो माइनस वन ले लेते हैं, माइनस वन तो थ्री एक्स माइनस वन, या तो थ्री एक्स माइनस वन वही चीज़ यहाँ पे पहले आप लोग उतार लीजिए, फिर उसके बाद देखिए तो किससे मल्टीप्लाई करने पे ये आ रहा है तो माइनस वन। फिर अगला स्टेप है कि हम दोनों को हम लोग ब्रैकेट में लिख देते हैं, four x minus one, three x minus one, ये इन दोनों को ऐसे ब्रैकेट में ये फैक्टराइज हो गया, four x minus one bracket में थ्री एक्स माइनस वन। ये ऐसा रूल ही है कि ऐसे दोनों सेम चीज़ दोनों तरफ ब्रैकेट में हो जाते हैं तो इसको कॉमन ले लेते हैं, तो फोर एक्स माइनस वन एक तरफ और थ्री एक्स माइनस वन एक तरफ। अब इसका सेकंड पार्ट हम लोग फाइंड करते हैं, तो सेकंड पार्ट ये है इसमें two x square, two x square plus seven x plus three. और सबसे पहले देखिए थ्री और टू को मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पर रफ वर्क में मैं कर दे रहा हूँ, थ्री इंटू टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, सिक्स थ्री और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, सिक्स एक्स स्क्वायर ये टर्म और ये टर्म सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब इन दोनों का सबसे एलसीएम हम लोग फाइंड करेंगे, तो एलसीएम फाइंड करने के लिए देखिए यहाँ पे सिक्स टू थ्री, एलसीएम क्या मतलब फैक्टराइज कर लेंगे, तो थ्री टू थ्री टू जा सिक्स और यहाँ पे वन भी आता है तो थ्री टू ज़ार सिक्स, ऐसे तो six plus one seven x हो जाएगा, तो इज इक्वल टू ये रफ वर्क है, तो two x square plus six x plus x, one x को एक्स भी लिख सकते हैं प्लस थ्री। अब देखिए थ्री टू या सिक्स, सबसे पहले यहाँ पे देखिए सिक्स सिक्स और one, six x into x, six x square हो जाएगा ये, six x into x is equal to six x square. अब देखिए और three into two, three into two x square, यहाँ पर ही मैंने बताया three into two x square six x square हो जाएगा, तो सिक्स एक्स स्क्वायर इसको प्लस माइनस करने पे वही आ रहा है, तो सेवन एक्स, सेवन एक्स को मैंने हम लोगों ने तोड़ा है उस मेथड से, तो अब कॉमन ले लेते हैं हम लोग, तो टू एक्स यहाँ पे कॉमन है, तो एक्स यहाँ पे two x into x two x square plus three, फिर वही चीज़ एक्स प्लस थ्री जो आया है एक्स प्लस थ्री को यहाँ पे उतार लीजिए। अब इन दोनों में देखिए यहाँ पे कुछ नहीं है तो प्लस वन लगा दीजिए, प्लस वन तो उस तरह से फिर लिख दीजिए two x plus one x plus three. बहुत लोग सोचते हैं कि कौन सा एक्स प्लस थ्री पहले लिखें या ये, आप कुछ भी पहले लिख सकते हैं, टू प्लस वन को बाद में भी लिख सकते हैं, एक्स प्लस थ्री को पहले भी लिख सकते हैं। आंसर में कुछ दूसरा दिया रहता है, कभी कुछ दिया रहता है, कभी कुछ दिया रहता है, लेकिन आप किसी भी मेथड से लिखिए कभी एक्स प्लस थ्री को भी पहले लिख सकते हैं तो भी सही है, एक्स प्लस थ्री को बाद में लिखेंगे तो भी सही है। अब इसका थर्ड पार्ट हम लोग सॉल्व करते हैं, तो थर्ड पार्ट ये है इसका। थर्ड पार्ट को मैं उतना हाईली एक्सप्लेन नहीं करूँगा। Six x square plus five x minus six, और सबसे पहले आप देखिए six into six x square हम लोग करते हैं। सिक्स, अगर आप ऐसे लिख के, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप लिख के करें, आप मन में भी कर सकते हैं तो मन में कर लीजिए। Six into six is equal to is equal to हो जाएगा थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा ये थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर। अब थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर है तो अब थर्टी सिक्स का हम लोग फैक्टर निकालेंगे, तो थर्टी सिक्स टू हो जाएगा one eight eighteen two nine three three one. अब देखिए ऐसे थ्री थ्री या नाइन और टू टू या four, nine minus four five x, nine x minus four x, five x, तो six x square is equal to six x square plus nine x minus five x minus six. ये सब रफ वर्क है। तो अब इसमें देखिए नाइन एक्स इंटू में फाइव माइनस फाइव एक्स करेंगे तो फोर एक्स होगा, सॉरी फोर एक्स, वहाँ से फोर ही एक्स हम लोगों ने किया था। Nine x minus four x करेंगे तो फाइव एक्स आ गया, और नाइन एक्स इंटू में माइनस फोर एक्स करेंगे तो minus thirty six x square आएगा। तो वही चीज़ आ रहा है, thirty six square six into six x square is equal to thirty six x square. अब इसको कॉमन ले लेते हैं हम लोग, तो थ्री कॉमन है, थ्री एक्स तो टू एक्स प्लस थ्री। अभी वही चीज़ इधर भी लिख लीजिए, टू एक्स प्लस थ्री। अब टू एक्स प्लस थ्री में ये पूरा नहीं हो रहा है तो माइनस टू, देखिए टू टू या फोर होता है, तो टू टू या फोर, तो टू टू या four x minus four x यहाँ पे आ गया, टू थ्री या सिक्स माइनस माइनस सिक्स। अब देखिए दो ब्रैकेट हो गया तो थ्री ब्रैकेट दोनों ब्रैकेट में सेम चीज़ हो गया, तो थ्री एक्स माइनस टू और टू एक्स प्लस थ्री, ये फैक्टर हो गया इसका। फैक्टराइज करने पे इसका ये रिजल्ट आया। और लास्ट पार्ट इसका मैं बता देता हूँ। लास्ट पार्ट लास्ट पार्ट में ज़्यादा रफ रफली एक्सप्लेन नहीं करूँगा, मैं तुरंत बता दे रहा हूँ उसको। Three x square minus x minus four. अब देखिए इसको three x square minus x minus four को करेंगे तो फोर थ्री जा ट्वेल्व हो जाएगा, तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर में आप उसको ऐसे प्लस माइनस करेंगे कि माइनस एक्स आए तो minus four x plus three x minus four. अब यहाँ पे देखिए minus three x plus three x तो माइनस एक्स आ गया और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आ गया और फोर थ्री जा twelve minus twelve x square equal आ गया। अब थ्री, अब देखिए एक्स कॉमन ले ले रहे हैं, थ्री एक्स माइनस फोर यहाँ पे आ गया, फिर थ्री एक्स माइनस फोर इधर भी लिख लीजिए और यहाँ पे कुछ सेम चीज़ वही चीज़ आ रहा है तो प्लस वन लिख लीजिए, फिर इज इक्वल टू फैक्टराइज कर लेंगे तो x plus one Three x minus four. इसी के साथ हम लोग का क्वेश्चन नंबर फोर्थ कंप्लीट होता है। फैक्टराइज याद रखिए आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, बहुत टेंथ में भी इसका बहुत यूज़ है और आगे भी बहुत इसका यूज़ है, इसलिए फैक्टराइज आप लोग बहुत अच्छे से समझिएगा। Thank you.